हेलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में यहाँ पे मैं y-axis का जो पॉइंट वो निकालने जा रहा हूँ तो सबसे पहले यहाँ पे लाइन बना देते हैं यहाँ पे x वाला टॉर्म है यह x dash dash मतलब यह इस साइट positive होता है इस साइट negative उसी तरह से y dash इस साइट positive इस साइट negative उसके जो भी पॉइंट है यह वाला y-axis इसमें x का वैलू 0 होता है जैसे हम यहाँ पे कोई पॉइंट माल लेते हैं b तो x वाला 0 होगा 0 लिखती है y का पता नहीं तो y लिखती है उसी तरह से x काडिनेट में यह वाला पॉइंट x रहागा y वाला टर्म 0 होगा उसके आद यहाँ पे y-axis ठीक है यह p पॉइंट है जो की की डिस्टेंस है और –5.2 तो –5 मतलता एक्स वाला माल लेकि यह –5 है y वाला यहाँ पे 2 तो यह पॉइंट माल लेके –5,2 इसको आँ एक कहते हैं उसके बाद यहाँ पर अगला जो चीज है 9-2 तो इसको हमाल लेते है 9 y का वैलू-2 तो यहाँ पर माल लेते है यह-2 है तो यह जो पॉइंट आयो 9-2 इसको माल लेते है बी तो जो y पॉइंट है ठीक है यह एक्वल एक्विडिस्टेंस है बतब यह एक्विडिस्टेंस है पी बी के यह वला पॉइंट के यहाँ पे हैं pa equidistance pb उसके बाद यहाँ पे हम pa का square कर सकते हैं दोह साइट कोई फर्ट में पढ़ेगा उसके बाद यहाँ पे distance formula आपको बता होगा यह होता है x2-x1 का whole square y2-y1 का whole square उसी दर सकर distance का square कर दिया जाए तो यह हो जाएगा x2-x1 का whole square y2-y1 का whole square अब यहाँ पे यह तो पता है तो उसी दर से pa का हम distance निकाल रहे हैं तो यह p है जो की value है 0y और a है यहाँ पे minus 5 2 तो यहाँ पे distance formula का जो हता है इसको हम कर रहा हम यह x1 है यह x2 है यह y1 है यह y2 है तो distance formula x2-x1 मतलब minus 5 minus 0 का square plus y2-y1 y2 है 2 minus y का square equal to pb यह p है 0y b है 9-2 तो यह गया x1 यह x2 यह y1 यह y2 तो यहाँ पे x2-x1 9-0 का square उसके बाद y2 minus y1 minus 2 y1 है यहाँ पे y का whole square और इसको आपको simple soft करना है तो यह बाला value निकलेगा minus y उसके बाद यहाँ पे 2 minus y का whole square है यह value निकलेगा 9 का whole square minus 2 minus 1 का whole square तो यह बाला पाठ था यहाँ पे minus 2 minus y का whole square अब यह जो माइनस 5 का whole square यह बाला यह बाला यह बाला यहाँ पे a minus b के whole square का पता होगा a square plus b square minus 2ab तो यह formula इस पे best है तो यहाँ पे a square a है b यहाँ पे y है तो a square plus y square minus 2 into 2 into y 9 का square 81 उसकाद यहाँ पे अगर हम minus 1 का square करते हैं यहाँ पे 2 plus y का whole square होगा minus अगर निकाल लेते हैं यहाँ पे minus का square निकाल लेते हैं तो minus into minus यहाँ यहाँ प्लस यह हो गयाँ 25 यहाँ पे लिख दिए हैं 2 का square 4 यहाँ पे y square यहाँ पे यहाँ पे y square इसका वाले निकलाओ 22 यह 4 y equal to 81 यहाँ पे a plus b के whole square पे इसका ब्रेक कर रहा है यहाँ पे a plus b का whole square a square plus b square plus 2 a b बत्व यह हो जाएगा 2 का square 4 y का square 2 a b 2 into a into b यह हो जाएगा 4 y ठीक है अब जो भी term है यह वाला सब का बढ़ावर के इधर ले जा रहे हैं तो एक चीज़ और थोड़ा इसको simplify कर ले है तो यहाँ पे 25 plus 4 योग्या 29 यह y square minus 4 y यहाँ पे 81 plus 4 योग्या 85 यह y square plus 4 y अब इस सब को बढ़ावर के धर ले जा रहे तो यह y square plus 4 y plus 85 को उतार दिये हैं यह सब plus में बढ़ावर के दर जागा तो माइनस में है ठीक है तो यह हो जागा minus 29 minus y square यह minus में तो यह plus में हो जागा 4 y equal to 0 उसके बाद यह y square plus minus से खतम हो गया उसके बाद यहाँ पे 4 y 4 y यह हो गया 8 y 85 में से 29 जाएगा तो यह हो जाएगा 56 ठीक है यह 56 equal to 0 8 into y equal to 0 0 minus 56 यह हो गया y इसको अगर solve करेंगे तो minus 56 यह 8 नीचे जाएगा तो यह 7 बाद में कट जाएगा तो y का वहले निकला minus 7 तो point निकलना है तो point वह P मानत है P तो P का वहले निकला 0 minus 7 ठीक है तो यह वह लो point यह हो गया 0 minus 7 यह answer point निकला 0 minus 7 यह answer तो इस तरह से question को solve की जाता है और यहाँ पे y का point निकला जाता है तो y access अभी दिया रहा है तो यहाँ पे x का वहले 0 का तो 0y ठीक है अगर x access यहाँ पे दिया जाता तो यहाँ पे होता x 0 एक्यू डिस्टेंस मदब सेम दोरी यह वहला point जो भी P है P point P से यह equal है और यह दुनों equal है एक्यू डिस्टेंस मदब सेम डिस्टेंस तो मैं ऐसा करता हूँ कि यह वीडियो आपका समझ में आक्या होगा तो आजकी वीडियो में इतनी मिलते है नए वीडियो में नए टोवी किसा THANK YOU अजकी अजकी बड़ियो